फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आज के इस सत्र में आप सभी का। और आज हम इस सेशन में फिजिक्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। बहुत छोटा सा टॉपिक है लेकिन इंपॉर्टेंट बहुत है, इसलिए ध्यान से पूरा वीडियो देखिएगा। बहुत छोटे सा टाइम आपका लगेगा, कम सा समय लगेगा, लेकिन एक अच्छा टॉपिक आपका प्रिपेयर हो जाएगा। तो आइए बिना डिले किए हुए स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। और अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होता है फ्रेंड्स, तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आइए बिना डिले किए हुए हम स्टार्ट करते हैं। जैसा कि जानते हैं आप कि हम और आप मिल करके polarisation को स्टडी कर रहे हैं। कुछ वीडियोस की एक सीरीज है, उन वीडियोस को अगर आप पूरा देखते हैं, पढ़ते हैं, तो polarisation आपका पूरा प्रिपेयर हो जाता है। इसी सीरीज में आज हम पढ़ने वाले हैं Plane of Polarisation और उसी में हम जानेंगे Plane of Vibration. तो आइए बिना डिले किए हम स्टार्ट करते हैं। जैसा कि डायग्राम आप देख रहे हैं यहाँ पर, डायग्राम को देखने से भी आपको क्लियर हो रहा होगा कि क्या है Plane of Polarisation और क्या है Plane of Vibration. Friends, पिछले वीडियोस में हमने आपने देखा कि polarisation क्या होता है, और अगर अभी भी आपको कोई डाउट है तो इस वीडियो में भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक डाल दूँगी। आप दोबारा से एक बार रिवाइज करिए कि polarisation क्या होता है। अभी हम ये मानकर चल रहे हैं कि आपको अच्छे से पता है कि polarisation क्या है, पोलराइज लाइट क्या है और अनपोलराइज लाइट क्या है। तो फ्रेंड्स, यहाँ अगर आप देख पा रहे हैं डायग्राम, तो डायग्राम को देखने से ही आपको क्लियर हो रहा होगा कि ये जो लाइट आपको दी गई है ये अनपोलराइज्ड लाइट को शो करती है। अनपोलराइज्ड लाइट को आप इस तरीके से भी शो कर सकते हैं। और आपको याद हो जो पिछले वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि हम स्टार बना करके भी अनपोलराइज्ड लाइट को शो करते हैं, जिसका मीनिंग होता है कि वेव प्रोपेगेशन डायरेक्शन से परपेंडिकुलर, यानी तरंग संचरण दिशा के लंबवत प्लेन पर जितने भी पॉसिबल वाइब्रेशंस हैं उन सब में इलेक्ट्रिक वेक्टर के वाइब्रेशन होंगे, विद्युत वेक्टर के कंपन संभव होते हैं उसमें। तो ये अनपोलराइज्ड है। और अगर ये सारे जो वाइब्रेशंस हो रहे हैं किस प्लेन पर, perpendicular to the propagation of light, तरंग संचरण की दिशा के लंबवत। इसको डिटेल में जानने के लिए वो polarisation का जो वीडियो मैंने दिया है उसको जरूर आप देखिएगा। अगर इन सारे वाइब्रेशंस को रोककर सिर्फ और सिर्फ कोई भी एक वाइब्रेशन आप अलाउ करते हैं जाने देना, तो आप इसे क्या कहते हैं, तब आप इसे कहते हैं पोलराइज्ड लाइट। यानी सारे वाइब्रेशन रोक दिए जाएँ और वेव प्रोपेगेशन डायरेक्शन से परपेंडिकुलर, इधर हमारी वेव जा रही है और वेव से परपेंडिकुलर डायरेक्शन में सिर्फ एक ही वाइब्रेशन अलाउ है, तो ये हो जाती है आपकी पोलराइज्ड लाइट। तो फ्रेंड्स, पोलराइज्ड लाइट ये हम लोगों ने रिवीजन किया।
अब डायग्राम को देखिए, जब हमें क्लियर है कि पोलेराइज लाइट क्या होती है और अनपोलराइज लाइट क्या होती है। अब यहाँ डायग्राम को देखने से आपको पता चल रहा है कि आ, हमने अनपोलराइज लाइट को टूरमैलीन क्रिस्टल, है ना, टूरमैलीन क्रिस्टल को भी हम डिस्कस कर चुके हैं, जहां हम लोगों ने देखा है डेमोन्स्ट्रेशन ऑफ polarisation. उसी में हमने देखा कि हम अनपोलराइज लाइट से पोलेराइज लाइट कैसे प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो आपने देखा था कि अनपोलराइज लाइट को एक टूरमैलीन क्रिस्टल पर हम इंसिडेंट कराते हैं, आपतित कराते हैं। तो ये टूरमैलीन क्रिस्टल लाइट के लिए, प्रकाश के लिए एक नेचुरल पोलराइजर का काम करता है, एक ऐसी डिवाइस जो कि अनपोलराइज को पोलराइज में कन्वर्ट कर देती है। तो ये अनपोलराइज लाइट जब टूरमैलीन क्रिस्टल पर इंसिडेंट होती है, आपतित होती है, तो इससे निकलने वाली लाइट पोलराइज्ड हो जाती है। और देखने से ही आपको पता चल रहा है कि यहाँ पर देखिए एरो और डॉट दोनों है, यानी ये अनपोलराइज्ड लाइट है, और यहाँ पर देखिए सिर्फ एरो है, यानी कि ये पोलराइज्ड लाइट, ये अनपोलराइज्ड और ये पोलराइज्ड लाइट है। अब यहाँ हम सिर्फ प्लेन पोलराइज्ड लाइट की बात कर रहे हैं फ्रेंड्स, वैसे circularly polarised, elliptically polarised light भी होती है, जिसे अभी हम यहाँ डिस्कस नहीं कर रहे हैं, लेकिन अगर आपको उसकी जरूरत है, उसकी जानकारी आप चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं उसका अलग से वीडियो अपलोड करूंगी। यहाँ हम सिर्फ अब देखेंगे plane of polarisation and plane of vibration. तो फ्रेंड्स, अनपोलराइज्ड लाइट से पोलराइज्ड लाइट हमें मिल गई और आपको अच्छे से पता है कि पोलराइज्ड लाइट क्या होती है। तो अब सिर्फ इस पोलराइज्ड लाइट पर आप फोकस करिए और देखिए कि आपकी लाइट इस डायरेक्शन में आगे बढ़ रही है। आपकी लाइट जिस डायरेक्शन में आगे बढ़ रही है उसको आप देख पा रहे हैं, यानी लाइट हमारी इस डायरेक्शन में आगे जा रही है। ये डायरेक्शन क्या होगी? Direction of propagation of light, तरंग के संचरण की दिशा, ठीक है। और जो, अ, पोलराइज्ड लाइट में इलेक्ट्रिक वेक्टर, विद्युत वेक्टर के वाइब्रेशन है, वो आपके ऐसे वाइब्रेट कर रहे हैं, आप देख पा रहे हैं, ठीक है। ये डायरेक्शन हो गई प्रकाश के संचरण की दिशा, direction of propagation of light, और ये हो गई आपके जो लाइट के इलेक्ट्रिक वेक्टर्स हैं, विद्युत वेक्टर हैं, उनके कंपन की दिशा। तो अगर अब हम एक इन दोनों डायरेक्शन को लें, यानी एक तो वाइब्रेशन ऑफ इलेक्ट्रिक वेक्टर ये डायरेक्शन, और दूसरा तरंग के संचरण की दिशा, direction of propagation of light. तो ये दो डायरेक्शन और दो डायरेक्शन जब मिलते हैं तो एक प्लेन बनता है, यानी ये दोनों डायरेक्शन मिलकर के जो प्लेन बनाएंगे फ्रेंड्स, तो क्लियर करके फिर से हम देख, आपको दिखा देते हैं कि ये जो, अ, direction of propagation of light है और वाइब्रेशन ऑफ इलेक्ट्रिक वेक्टर है, वो दो डायरेक्शन मिलकर के एक प्लेन बनाएंगे, ठीक है। ये प्लेन आपका बन जाएगा।
इसी प्लेन को आप नाम देते हैं Plane of Vibration. ओके, दो डायरेक्शन आपने कौन-कौन से लिए? एक लिया direction of propagation of light, तरंग के संचरण की दिशा, और दूसरी आपने लिया वो डायरेक्शन जिसमें उस लाइट का इलेक्ट्रिक वेक्टर वाइब्रेशन करता है। तो इन दोनों को मिला करके जो प्लेन बनता है वही प्लेन होता है Plane of Vibration. तो Plane of Vibration यहां देखिए, आप देख पा रहे हैं A B C D is the Plane of Vibration, क्योंकि ये कौन से दो डायरेक्शन से बना है? एक direction of propagation of light, प्रकाश के संचरण की दिशा, और दूसरा direction of vibration of electric vector of the light, प्रकाश में जो इलेक्ट्रिक वेक्टर है, विद्युत वेक्टर है, उसके कंपन की दिशा। इन दोनों से मिलकर जो प्लेन बनता है वो है Plane of Vibration. और ये वो प्लेन होता है जिसमें इलेक्ट्रिक वेक्टर वाइब्रेशन कर रहा होता है। और ये दूसरा कौन सा डायरेक्शन इंक्लूड करता है? Direction of propagation of light. Friends, ये दो फैक्ट हमेशा याद रखिएगा तो आपको Plane of Vibration हमेशा याद रहेगा। अब जब Plane of Vibration को आप ध्यान से देख रहे हैं तो इसी में आप ऑब्जर्व करिए कि Plane of Vibration से जस्ट परपेंडिकुलर एक प्लेन आपको दिख रहा है। एबीसीडी जो आपने लिया, ABCD is the Plane of Vibration, और उससे जस्ट परपेंडिकुलर एक प्लेन है पी क्यू आर एस। तो Plane of Vibration से जस्ट परपेंडिकुलर जो पी क्यू आर एस आप देख रहे हैं, इसे हम क्या कहेंगे? इसी को कहते हैं Plane of Polarisation. और इसको और आप एक्सप्लेन करें तो आप इसमें इसे क्या कह सकते हैं? देखिए कौन सी दो डायरेक्शन, क्योंकि प्लेन है तो दो डायरेक्शन जरूर होंगी, दो डायरेक्शन, दो मिलकर के डायरेक्शन ही प्लेन बना रही हैं। Plane of Vibration में यानी ए बी सी डी में, ये आपका A B C D plane था, Plane of Vibration. इसमें कौन से दो डायरेक्शन थे? एक direction of propagation of light, दूसरा direction of vibration of electric vector. Okay, Plane of Vibration से जस्ट परपेंडिकुलर वो प्लेन जो कि, ध्यान से सुनिएगा, यही लिखना होगा, Plane of Vibration से just perpendicular, Plane of Vibration से जस्ट परपेंडिकुलर यानी लंबवत वो प्लेन जो कि वेव प्रोपेगेशन डायरेक्शन को इंक्लूड करता है। Plane of Vibration से लंबवत वह प्लेन जो कि तरंग के संचरण की दिशा को शामिल करता है, जो कि यहां पी क्यू आर एस से रिप्रेजेंट किया गया है, इसे कहते हैं Plane of Polarisation. ठीक है, समझ गए होंगे आप कि Plane of Vibration में दो डायरेक्शन, एक है direction of propagation of light, तरंग के संचरण की दिशा, और दूसरी इलेक्ट्रिक वेक्टर के कंपन की दिशा। और जब Plane of Vibration से परपेंडिकुलर हम एक प्लेन ड्रॉ करते हैं जो कि इंक्लूड करता है direction of propagation of light, यानी Plane of Polarisation में जो दो डायरेक्शंस होनी चाहिए उनमें से एक तरंग के संचरण की दिशा जरूर होगी, direction of propagation of light होगी, और ये plane of polarisation plane of vibration से परपेंडिकुलर यानी लंबवत होगा। तो फ्रेंड्स ये दोनों आप समझ गए होंगे Plane of Vibration क्या है और Plane of Polarisation क्या है। एक ध्रुवण तल है Plane of Polarisation और Plane of Vibration यानी कंपन तल। तो फ्रेंड्स आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। मैं थोड़ा सा यहाँ और आपको जानकारी देना चाहूंगी, जो आप हमने आपने थोड़ा डायग्राम के थ्रू, अ, कैमरे पे आकर के हमने ऑब्जेक्ट यूज करके डिस्कस किया था, थोड़ा सा और उसको क्लियर कर दूं कि, अ, ये हम लोगों ने लिया था direction of propagation of light. ये है पेन हमारा direction of propagation of light को शो कर रहा है। आप डायग्राम में देखिए जो आपने लिया यहाँ पर direction of propagation of light, ये वाला इस पेन से शो करें, ठीक है। अब ये अनपोलराइज्ड लाइट को हम लोगों ने ऐसे पेपर पे बना करके शो किया, पिछले वीडियोस में देखा था। अब यहां से अगर ये पेन ऐसे रखें तो direction of propagation of light और उससे परपेंडिकुलर ये पेपर प्लेन हो गया। इसको हम ऐसे ऐसे दिखाएं तो आपका जो डायग्राम दिख रहा है आपको स्क्रीन पर वो आप समझ पा रहे होंगे। अब इन सारे वाइब्रेशंस में से अगर सबको रोक के सिर्फ एक अलाउ करें तो आपका ये वाला वाइब्रेशन बन जाता है, यानी कि पोलराइज लाइट का वाइब्रेशन। तो अब इसे आप इमेजिन कर पा रहे होंगे, ये जो पोलराइज लाइट आपको दिख रही है। अब एक ये पेन की डायरेक्शन और दूसरी ये जो वाइब्रेशन की डायरेक्शन है, जब इसको मिला करके आप एक प्लेन बनाते हैं तो आपको मिल जाता है ये वाला प्लेन, यानी कि Plane of Vibration. और उसे अगर हम पेपर से शो करें तो फ्रेंड्स देखिए ये डायरेक्शन इंक्लूड हो और ये डायरेक्शन इंक्लूड हो, इसका मतलब इसी पेपर को हम ऐसे घुमा दें, ये डायरेक्शन ये तरंग के संचरण की दिशा है, direction of propagation of light है, यानी ये वाली डायरेक्शन जो आपको डायग्राम में दिख रहा है। तो अब ये प्लेन आपको जो दिखा रहा है वो होगा Plane of Vibration, कंपन तल। और इसी से जस्ट परपेंडिकुलर यानी Plane of Vibration से जस्ट परपेंडिकुलर लंबवत इसको घुमा दें ऐसा, जिसमें एक डायरेक्शन तरंग के संचरण की दिशा जरूर शामिल होगी, direction of propagation of light जरूर उसमें इंक्लूड होगी। तब अब ये प्लेन इस समय जो पेपर आपका है ये बन जाएगा Plane of Polarisation. तो फ्रेंड्स Plane of Vibration और Plane of Vibration आपको क्लियर हो गया होगा। आगे की जानकारी के लिए हमारे आगे की वीडियोस देखते रहिए। आज हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।